आपके सामने है class eighth English New Gems Ratna Sagar lesson number thirteen lines written in Early Spring, जिस पोम को लिखा गया है William Wordsworth के द्वारा। तो इस पोम को स्टार्ट करने से पहले हम William Wordsworth के बारे में जानने वाले हैं। William Wordsworth, जिनका जन्म 1770 में हुआ और डेथ इनकी 1850 में हुई। ये एक इंग्लिश पोइट है जो रोमांटिक पीरियड से बिलोंग करते हैं और 1798 से 1805 तक ये वो समय था जब एक कवि के रूप में इन्हें महान अचीवमेंट्स प्राप्त हुए और इनकी पोएम्स में ये प्रकृति के वेरियस एलिमेंट की तरफ फोकस करते थे और साथ ही इनको रिलेट करते थे ह्यूमन बीइंग से, कि एक तरफ ये प्रकृति की प्रशंसा करते थे और दूसरी तरफ ह्यूमंस के बारे में बताते थे कि कैसे ह्यूमंस बद से बदतर होता जा रहा है। तो इन्हीं की लिखी हुई poem lines written in Early Spring, इसमें भी इन्होंने इसी तरीके से कुछ लाइनें बताई हैं कि कैसे प्रकृति इतनी अच्छी है और वो हमें सब कुछ देती है, दूसरी तरफ इंसान इतना बुरा हो चुका है। अब देखिए इनकी लिखी हुई पोएम को हम वन बाय वन पढ़ते हैं। लिखा हुआ है, while in a grove, sorry, I heard in a thousand, uh, blended notes, while in a grove I sat recline. यानी कि ग्रोव, ग्रोव है यहाँ पर बगीचा, ब्लेंडेड है यहाँ पर मिक्स, अ, आवाज़ें, और रिक्लाइन है एक बैठने की पोजीशन। जैसे कि आप पिक्चर में बैठ देख सकते हैं कि कवि एक रिक्लाइन पोजीशन में यहाँ पर बैठे हुए हैं और ये कहते हैं कि जब मैं बगीचे में बैठा हुआ था, वाइल इन अ ग्रोव का मतलब है जब मैं बगीचे में एक रिक्लाइन पोजीशन में बैठा हुआ था तभी मैंने हजारों की मिली-जुली आवाज़ें सुनी। और आप बगीचे में अगर बैठे होंगे तो आपको भी कैसी आवाज़ें सुनाई देंगी, जैसे कि चिड़ियों के चहचहाने की, और या फिर पत्तों के हिलने की, या फिर किसी झरने की बहने की। इस तरीके से उन्हें आवाज़ें सुना रही दे रही हैं और ब-, उनका मूड बहुत ही अच्छा है, वो एक स्वीट मूड में है। लिखते हैं फिर वो आगे लाइन में, in that sweet mood when pleasant thoughts bring sad, uh, thoughts to my mind, कि इस समय जब मैं स्वीट मूड में था तब मेरे अंदर अच्छे अच्छे ख्या-, विचार आ रहे थे, बहुत ही अच्छे सुखद विचार आ रहे थे। और उनके सुखद विचारों के साथ साथ बड़े ही दुख भरे विचार भी मेरे मन में आ गए। अब ये दुख भरे विचार कौन से हैं, ये हम नेक्स्ट लाइनों में पढ़ने वाले हैं। इन्होंने लिखा है टू हर फेयर वर्क, हर है यहाँ पर रिलेट किया है नेचर की तरफ कि प्रकृति के अच्छे कामों ने प्रकृति को ह्यूमन सोल से जोड़ दिया है जो अभी भी मेरे अंदर बह रही है। यानी प्रकृति ने इंसान की आत्मा से जुड़ चुकी है और मैं महसूस कर सकता हूँ प्रकृति के अच्छे कामों को, और मैं इन सभी को प्रकृति के अच्छे कामों को और प्रकृति के बारे में जब महसूस कर रहा हूँ तो मुझे ये बड़ा ही दुख हो रहा है, मेरे दिल को बड़ा ही दुख हो रहा है। और ये सोचकर कि इंसान ने इंसान को क्या बना दिया है, यानी इंसान कैसे एक दूसरे से घृणा करता है, एक दूसरे से जलता है, और इंसान ने कैसे प्रकृति को तबाह कर रखा है, जबकि प्रकृति तो इंसान के बारे में या फिर जो भी लिविंग बीइंग है सबके बारे में सोचती है, पर इंसान तो इस प्रकृति को ही तबाह कर रहा है।
नेक्स्ट लाइन में लिखा हुआ है थ्रो प्रिमरोज टफ्ट्स, टफ्ट्स का मतलब है यहाँ पर फूलों का गुच्छा, और यहाँ पर स्वीट बावर है एक झाड़ियाँ जो छावदार है, तो छावदार झाड़ियों में से प्रिमरोज निकल रहे हैं और उन प्रिमरोज के तरफ से ही कौन निकल रहे हैं, पेरीविंकल के फूल खिले हुए निकल रहे हैं। And 'tis my faith that every flower enjoy the air it's breathe, और मेरा ये विश्वास है कि जितने भी फ्लावर मैं देख रहा हूँ ये सभी फ्लावर्स उस हवा को इंजॉय कर रहे हैं जो इस हवा को ये, जिस हवा में ये सांस लेते हैं। The birds around me hopped and played, कि जितने भी मेरे पास पास ये पक्षी उछल रहे हैं और खेल रहे हैं। Their thoughts I can not measure, यानी इनके मन में जो विचार चल रहे हैं उन्हें मैं महसूस नहीं कर सकता, या फिर उनके अंदर जो खुशियां हैं जो भी ये वो फील कर रहे हैं उनको मैं नहीं पता लगा सकता। But the least motion which they made, जो भी ये गतिविधियाँ कर रहे हैं, जो भी ये उछल रहे हैं, खेल रहे हैं, इनसे मुझे देखकर लगता है it seem a thrill of pleasure, कि ये बड़े ही आनंद महसूस कर रहे हैं, ये बड़े ही खुश हैं। नेक्स्ट में लिखा हुआ है the budding twigs, budding twigs यानी वो ऐसी डालियां जिनमें अभी अभी नई नई कलियां खिली हैं या फिर नए नए पत्ते निकले हुए हैं, तो ऐसी डालियां क्या कर रही हैं, the budding twigs spread out their fans, कि ये बडिंग ट्विग्स ये डालियां अपने फैंस को फैला रही हैं, यानी अपने पत्तों को फैला रही हैं, to catch the breezy air, कि उन उस हवा को पकड़ने के लिए जो हवा वहाँ पर बह रही है, यानी पेड़ की डालियाँ अपने पत्तों को खोलकर उस हवा को छूने की कोशिश कर रही है। And I must think do oh all I can that there was a pleasure there, कि मुझे ये सोचना चाहिए और मेरा ये मानना भी है कि वहाँ पर जहाँ मैं बैठा हुआ हूँ यहाँ पर बड़ा ही सुकून है, बड़ा ही सुकून मुझे महसूस हो रहा है और बड़ा ही आनंद मुझे आ रहा है। If this belief from the heaven be sent, कि अगर ये मेरा मानना है, मेरा ये मानना है कि अगर ये स्वर्ग से भेजा हुआ है कि जो मुझे महसूस हो रहा है, जो मुझे आनंद यहाँ पे महसूस हो रहा है, ये स्वर्ग से भेजा हुआ है और ये प्राकृतिक का एक होली प्लान है, यानी प्रकृति की एक योजना है, एक पवित्र योजना है मुझे ये सब कुछ एहसास दिलाने की कि प्रकृति कितनी अच्छी है। तो मेरा क्या, have I not reason to lament, lament का मतलब है दुख होना, दुखी होना। तो क्या मेरे पास कोई वजह नहीं है दुखी होने की, कि किस वजह से दुखी होने की, कि इंसान ने इंसान को क्या बना दिया है। यानी लास्ट पैराग्राफ में इन्होंने कहा है कि स्वर्ग से, अगर स्वर्ग ने मुझे ये, प्रकृति ने ये मुझे स्वर्ग से मैसेज भेजा है जो मुझे महसूस हो रहा है कि प्राकृतिक मुझे बताना चाहती है कि वो कितनी अच्छी है, तो मुझे क्या ये रीज़न नहीं है, मेरे पास ये वजह नहीं है निराश होने की कि इंसान ने इंसान को क्या बना दिया है, कि इंसान कितना बेकार हो चुका है, कितने बदतर हो चुका है, कि वो कैसे इस प्रकृति को तबाह कर रहा है जो हमें प्रकृति इतना आनंद देती है और हमारे ये भलाई के लिए सोचती है। तो इस तरीके से William Wordsworth ने अपनी पोएम को यहाँ पे ख़त्म किया है और हमारी पोएम भी यहाँ पर ख़त्म होती है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना है and thank you, have a nice day, bye bye.